तो मूवी की शुरुआत में हमें एक लड़का दिखाया जाता है जिसका नाम मैक्स होता है और वो अपने छत पर बैठकर ड्राइंग कर रहा होता है। सिंपल बात है, उसकी मम्मी उसे आवाज़ लगाती है because कि वो लोग न्यू घर में शिफ्ट हुए थे। और गाइस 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 मैं तुम्हें पहले बता दूं कि मैक्स के जो फादर है वो बहुत बड़े साइंटिस्ट थे। तो जिस घर में वो लोग शिफ्ट हो रहे थे वो घर में ये लोग बहुत पहले रहा करते थे, लेकिन सिंपल बात है कुछ रीज़न की वजह से ये लोग घर में नहीं रहते थे और अभी ये घर में शिफ्ट हुए हैं न्यू न्यू। तो सिंपल बात है कि मैक्स भी उन्हें इस घर में आके मिस कर रहा था बहुत ज़्यादा। उसके बाद सीन शिफ्ट होता है, उसके बाद हम मैक्स को कुछ शक्तियों के साथ देख पाते हैं। असल में एक शक्तियाँ नहीं थी, कुछ दूसरी चीज़ कह सकते हैं इसको, बताऊंगा आगे। तो मैक्स के हाथों में उससे ना वेव निकल रही थी, मतलब सिंपल बात है कि कुछ रिएक्शन की वजह से मैक्स के हाथ से एक मैजिकल टाइप की वेव्स निकल रही थी और ऑब्वियसली वो वेव्स बहुत पावरफुल थी, लेकिन मैक्स इसको नॉर्मल समझ कर इग्नोर कर देता था हमेशा की तरह। उसके बाद मैक्स बैग पैक करके अपने स्कूल के लिए निकल जाता है। ऑब्वियसली वो उसके लिए न्यू स्कूल था। सो, वो रास्ते में जाते जाते एक लैब में जाता है और मैं बता दूं कि मैक्स जो के जो पापा थे, जो बहुत बड़े साइंटिस्ट थे, उनकी मौत भी इसी लैब में हुई थी। तो जब वो स्कूल पहुंचता है तो स्वागत भी बहुत धमाकेदार होता है। उसको एक लड़की अपनी गाड़ी से ठोक देती है जिसका नाम सोफिया होता है। और और मैक्स भैया हमारे साइकिल से जा रहे थे, इसीलिए उसकी साइकिल भी टूट जाती है। तो सोफिया उसे बोलती है कि मैं तुम्हारी साइकिल ठीक कर दूंगी क्लास के बाद। और हाँ, वो इसी स्कूल में पढ़ती थी। और जैसे ही मैक्स अपने स्कूल के क्लास में एंटर करता है तो उसके जो टीचर थे वो बोलते हैं तुम्हारा नाम मैक्स है ना, तुम जिम के बेटे हो ना, मतलब उनकी उसके फादर का नाम जिम था और ऑब्वियसली वो यहाँ पे बहुत ज़्यादा पॉपुलर थे। तो मैक्स के लिए ये सब नॉर्मल था, लेकिन अजीब भी साथ में ही। स्कूल खत्म होने के बाद मैक्स सोफिया के साथ जाता है अपनी साइकिल ठीक करने के लिए और दोनों में बहुत ज़्यादा बात होती है। ऑब्वियसली भाई क्या स्टार्ट होने वाला है तो बात तो तुम्हें पता ही होगा, जिसको इन शॉर्ट कहते हैं लव, ओ एम जी। तो ये सब होने के बाद जब मैक्स अपने घर पहुंचता है तो वो एक इंसान को पाता है जो उसके फादर के दोस्त होते हैं, जिसका नाम माइल्स होता है। बट मैक्स एक नॉर्मल लड़का होने के बावजूद, ऑब्वियसली वो नॉर्मल नहीं है, लेकिन होने के बावजूद भी उसे थोड़ा सा अजीब लगता है इस इंसान में। उसके बाद ये सब होते हुए मैक्स अपने रूम में जाता है। उसके बाद वो अपने आप में बहुत ज़्यादा चेंजेस देखता है, जैसे उसका सर दर्द हो रहा था और सेम टाइम में उसे पसीना भी आ रहा था, उसके दिल की धड़कनें भी तेज़ हो रही थी। और फिर सीन शिफ्ट होता है, फिर हम एक अजीब टाइप के क्रिएचर को या एक रोबोट को देख पाते हैं जो शायद मैक्स के वाइब्रेशन के कारण ही जनरेट हो पा रहा था। इन शॉर्ट कह सकते हैं शायद वो एक्टिवेट हो रहा था माइल सॉरी मैक्स के रेडिएशन के कारण। उस रेडिएशन से उस क्रिएचर ने ऐसा धमाका पैदा किया कि जितने भी लिक्विड वाली फॉर्म थी, शायद वाटर थी, वो अजीब टाइप का एक फॉर्म ले लेती है। फिर एक साइंटिस्ट उसे टच करने के लिए जाता है तो बहुत बड़ा ब्लास्ट होता है जिसके जिससे वो क्रिएचर आज़ाद हो जाता है और बहुत ही तेज़ी से सबका सबसे बचकर भाग जाता है। उसके बाद हम यहाँ देख पाते हैं कि माइल्स के साथ मैक्स बैठा हुआ था और दोनों गपशप कर रहे थे। माइल्स बता रहा था कि तुम्हारे पापा जो थे बहुत अच्छे साइंटिस्ट थे, हमने साथ में बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड किए, बहुत ज़्यादा ही वो एम्बिशियस होते थे किसी भी काम को लेकर, और यही सब बातें चल रही थी। और मैक्स तब भी उस इंसान को देखे जा रहा था अजीब नज़रों से, लेकिन तब पर भी वो उससे बात कर रहा था।
तो माइल्स बताता है कि तुम्हारे पापा का जो डेथ हुआ था एक टाइप के एक्सप्लोजन के कारण से हुआ था, जो अचानक से लैब में हो गया था, जिसकी वीडियो वो दिखा रहा था मैक्स को। लेकिन ऑब्वियसली इस वीडियो में कुछ ऐसा खास नहीं था, because कि जिस टाइप से उसने बताया उस टाइप का सिनेरियो कुछ भी क्रिएट यहाँ पे नहीं हो रहा था। और मैक्स जो था वो जानना चाहता था कि उसके फादर की डेथ कैसे हुई, इसीलिए वो माइल्स से पूछते जा रहा था और ज़्यादा क्वेश्चंस। और इसी बीच में बिजली चली जाती है। उसके बाद सीन शिफ्ट होता है और माइल्स मैक्स को इनवाइट करता है अपने ऑफिस आने के लिए। उसके बाद वो जो भी जानना चाहता है वो उसे बता देगा। उसके बाद सीन शिफ्ट होता है, हम देख पाते हैं कि मैक्स अपने फादर के बारे में रिसर्च कर रहा होता है और उससे इन्फॉर्मेशन भी मिलता जाता है, लेकिन वो उससे सेटिस्फाई नहीं हो पाता है। लेकिन सेम टाइम में वो अपने रेडिएशन से भी बहुत ज़्यादा परेशान होता है जो उसके हाथों से निकल रहा था, ज़्यादातर हाथों से ही निकल रहा था। उसके बाद सीन शिफ्ट होता है, फिर हम मैक्स को जंगल में देख पाते हैं कि वो इसी टाइप की एनर्जी को देख रहा था, झेल रहा था, लेकिन सेम टाइम में फिर वो इसके साथ खेलने लगता है, जैसे कि ये एक टाइप का मतलब समझो कि उसके वरदान मिला है, पता नहीं क्या है, जो बहुत सुंदर लग रहा है देखने में। लेकिन ऑब्वियसली इसके साथ टेस्ट भी करता है और जितने चीज़ों पे वो अपना हाथ मारता है वो सब जल जाती है। सिंपल बात है कि ये लिक्विड एनर्जी बहुत ज़्यादा ही पावरफुल थी। उसके बाद सीन शिफ्ट होता है, मैक्स चले जाता है स्कूल, लेकिन सेम टाइम में उसे सोफिया आती है और बोलती है कि हम लोग साथ में टाइम स्पेंड करते हैं, चलो रेस्टोरेंट चलते हैं। और ऑब्वियसली दोनों साथ में रेस्टोरेंट जाते हैं और जैसे वो लोग रेस्टोरेंट जाते हैं तो मैक्स को अजीब सा वाइब्रेशंस फील होता है, इसके कारण से वो रेस्टोरेंट से भाग जाता है। और सिंपल बात है, अब वो उस एनर्जी को कंट्रोल ही नहीं कर पा रहा था। फिर मैक्स अपनी मॉम के पास जाता है और पूछता है अपने डैड के बारे में, तो उसकी मॉम सिंपल कर देती है कि तुम अभी इसके लिए तैयार नहीं हो, मैं तुम्हें नहीं बता सकती कि तुम्हारे डैड के साथ क्या हुआ था, और पूरी बात तो अभी तक नहीं बता सकती हूँ because कि अभी तुम बच्चे हो। लिटरली भाई इतना बड़ा लड़का जो सुपरमैन की तरह दिख रहा है, ये बच्चा है? कम ऑन यार, कुछ भी नहीं। चलो मुझे क्या मूवी है भाई। तो फिर हम यहाँ पे देख पाते हैं जब मैक्स अपनी मॉम से बात कर रहा था तो वो जो क्रिएचर था, जो एलियन कह सकते हो उसको, वो जो भागा था लैब से, वो मैक्स को देख रहा था और वो ये देख पा रहा था कि जो एनर्जी शायद उसे चाहिए वो मैक्स के अंदर है। सीन शिफ्ट होता है, उसके बाद देख सकते हैं कि मैक्स साइकिल चला रहा था और वो भाग रहा था because कि वो रेडिएशन से बहुत ज़्यादा परेशान हो, सॉरी रेडिएशन कह रहा हूँ, उस लिक्विड एनर्जी से बहुत ज़्यादा परेशान हो गया था और वो लिक्विड एनर्जी बहुत तेज़ी से उसके अंदर से निकलने लगती है और मैक्स इसी के साथ ज़ोर से चिल्लाता है और ढेर सारी एनर्जी बाहर निकलती है। उसके बाद वो बेहोश हो जाता है। उसके बाद वो अपने आप को एक रूम में पाता है और वो ये देखता है कि उसे बहुत ज़्यादा चोटें आ रखी हैं और वो कैसे आई थी उसे खुद पता नहीं था। तो मिरर में अपने आप को देख रहा था। सिंपल बात है कि वो जो क्रिएचर था, जो एलियन था, वो उसके अचानक से पीछे आ जाता है, जिसे देखकर मैक्स बहुत ज़्यादा डर जाता है। और ऑब्वियसली वो बहुत अच्छे तरीके से बात भी कर रहा था उससे। उसे लगता है ये रोबोट है या ड्रोन है, ये क्या है भाई, क्या है ये, अरे क्या है तू या, यार बता दे यार क्या है तू, ऐसा ही रिएक्शन था उसका। अब सिंपल बात है कि मैक्स के साथ जो वो एलियन अभी अभी आया था उसका नाम होता है स्टील। तो मिलकर क्या बना, Max Steel. समझ में आ गया होगा तुम्हें। तो स्टील बताता है कि मैं तुम्हारा प्रोटेक्टर की तरह तुम्हें काम करूंगा because जो तुम्हारे में से एनर्जी निकल रही है वो मुझे चाहिए ज़िंदा रहने के लिए। तो मैक्स ये सब समझ जाता है। उसके बाद वो उसे बोलता है या let it be, हम लोग साथ में रह सकते हैं।
तो फिर जंगल वाला सीन दिखाया जाता है, दोनों एक दूसरे से बात कर रहे होते हैं, लेकिन वहाँ पे तभी एक गुंडे आ जाते हैं गन से लैस और वो मैक्स पर हमला कर देते हैं। I think steel पर भी, शायद वो स्टील को ही लेने के लिए आए थे। उसके बाद Max Steel को अपने बैग में भरकर स्कूल चले जाता है और जब वो सोफिया से बात करता है, जब सोफिया उसके सामने आती है, वो पूछती है कि तुम क्यों भाग गए थे कल। तो सिंपल बात है, स्टील बहुत ज़्यादा हिलने लगता है अंदर में, because कि भाई वो एक टाइप का पेट थोड़ी था जो उसे बैग में भर दिया था। उसके बाद Max Steel दोनों साथ में टाइम स्पेंड करते हैं और Max Steel से अपने डैड के बारे में पूछता है, लेकिन स्टील को ज़्यादा कुछ पता होता ही नहीं है उसके डैड के बारे में, उसे साथ में कुछ याद नहीं होता है। स्टील बताता है कि तुम्हारे में से एनर्जी निकल रही है, इसके कारण तुम बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो, तुम सच में एक सुपर हीरो हो। सिंपल बात है, वो चेक करने के लिए एबिलिटी बहुत टाइप से चेक करता है और ऑब्वियसली भाई वो सुपर हीरो की तरह ही काम कर रहा था। भाई स्पाइडरमैन बन जा रहा है, कभी सुपरमैन बन जा रहा है, मतलब पावरफुल तो बन गया था। तो स्टील उसे ट्रेन करता है और अच्छे तरीके से ट्रेन करता है और उसे बताता रहता है, उसे गाइड करता रहता है कि तुम्हें ऐसे करना है, तुम्हें वैसे करना है। सिंपल बात है, उसे फाइटिंग टेक्निक्स भी बताता है। उसके बाद स्टील बताता है कि हम दोनों अगर कंबाइन हो जाए तो बहुत ही कूल चीज़ फॉर्म हो सकता है। सिंपल बात है कि इसके लिए मैक्स तैयार नहीं था, because कि वो डर गया था कि एक एलियन स्पीसीज को वो अपने से कैसे कंबाइन होने के लिए दे सकता है। लेकिन जब वो दोनों कंबाइन होते हैं तो एक खतरनाक टाइप का सूट हमें देखने के लिए मिलता है जिसका नाम था Max Steel. वो आर्मर बहुत ज़्यादा पावरफुल था, सही बता रहा हूँ। और दोनों कंबाइन इतने तक हो गए थे कि दोनों का दिमाग भी मिल गया था। और जैसे वो सूट में मैक्स अपने आप को पाता है तो वो देख सकता था, उसे अचानक से एक याद आने लगता है कि उसके डैड के साथ क्या हुआ था, मतलब वो अचानक से उसके आंखों के सामने आने लगता है। तो जब मैक्स ये सब करने के बाद स्टील के साथ बाहर निकलता है तो ऑब्वियसली उसका कोई पीछा कर रहा था एक ब्लैक कार में, और वो दोनों एक दूसरे से भागते रहते हैं। और उसी टाइम में सोफिया मिल जाती है उसे, तो वो सोफिया के साथ उसी यानी माइल्स से मिलने के लिए जाता है, because कि उसने उसे काट दिया था, बोला था कि तुम जब भी तुम्हें कोई दिक्कत होगा तो तुम मेरे साथ मिल सकते हो। तो जब वो माइल्स से मिलता है तो मैक्स पूछता है उससे कि मेरे डैड कौन थे, क्या हुआ था उनके साथ, मुझे क्लियरली बताओ। तो माइल्स से बात को टाल देता है और उसे एक पत्थर टाइप का कुछ दिखाता है जिसका नाम वो देता है it is a power core, एक टाइप का पावर कोर है जो एनर्जी को कंबाइन और इन्हांस करने के लिए बनाया गया था। और जैसे वो उसके टच करता है तो उसका वाइब्रेशन जो लिक्विड इस फॉर्म में था वो बहुत ज़्यादा एक्टिवेट हो जाता है और उसका सर अचानक से दर्द होने लगता है और वो भाग जाता है। इस पर सोफिया कहती है कि ये ऐसा ही करता है। तो माइल्स सोफिया को भी उसके पीछे पीछे जाने के लिए बोल देता है, बोलता है तुम उसके साथ जाओ। और उसके बाद हम यहाँ पे माइल्स का अजीब सा इमोशन कह सकते हैं, एक्सप्रेशन देख सकते हैं, जैसे कि ये सब प्लान्ड था। तो जब मैक्स बाहर भागने लगता है और वो अपने घर तक पहुंचता है तो एक टाइप का टोर्नेडो टाइप का चीज़ उसे दिखता है जो कि बहुत अजीब टाइप का क्रिएचर दिख रहा था और वो उसे बहुत परेशान करता है। इनफैक्ट वो उसे मार ही देना चाहता था, लेकिन मैक्स कैसे भी करके अपने आप को वहाँ से बचा लेता है। उसके बाद वो जब टोर्नेडो टूट जाता है एक तरह से, जब डिस्ट्रॉय हो जाता है तो वो पास में जाकर देखता है तो हूबहू वो स्टील की तरह ही दिख रहा था, लेकिन वो अलग था स्टील से बहुत ज़्यादा। कह सकते हैं कि स्टील जो मैक्स के पास है वो एक गुड फॉर्म में है और वो जो टोर्नेडो था एक बैड फॉर्म में था। और अगर इसे ट्रांसफॉर्मर्स की भाषा में बोलूँ तो इसे शायद अल्ट्रा लिंक कह सकते हैं या इसे डिसेप्टिकॉन्स कह सकते हैं, बट इसका इसमें कोई रोल नहीं है, मतलब डिसेप्टिकॉन्स का इसमें कोई रोल नहीं है। बाबर मैं कहीं से कहीं जोड़ रहा हूँ यार। इसी चीज़ का पता लगाने के लिए मैक्स डायरेक्ट अपने डैड के लैब में जाता है और वो जैसे पहुँचता है तो वहाँ पे वो स्टील को एक अजीब टाइप के केज में बंद पाता है। तब उसे पता था कि तब उसे पता चलता है वहाँ पे कि इसके डैड यानी मैक्स के डैड ने कुछ टाइप का एक्सपेरिमेंट किया जिसके कारण से उनकी मौत हो गई थी। और ये एक्सपेरिमेंट करने के लिए और किसी ने नहीं, माइल्स ने ही शायद साथ दिया था, मतलब उसने शायद मना किया था लेकिन वो चाहता था कि मैक्स के डैड मर जाए। फिर अचानक से वही सर दर्द होता है और मैक्स के अचानक से दिमाग में वही सब उसके डैड की यादें आने लगती है। लेकिन जब वो होश में आता है तो वो माइल्स को एक अजीब टाइप के रेड कलर के सूट में पाता है और माइल्स मैक्स पर अचानक से हमला करने लगता है, उसे बहुत पीटता है और वो बोलता है कि जहाँ पे स्टील है उसी जगह पे तुम भी जाके बैठो। और हमें यहाँ पे ये पता चलता है ऑब्वियसली मैक्स के डैड को किसी और ने नहीं, माइल्स ने ही मारा था। और मैक्स के पास तो कोई चीज़ तो था नहीं, बेचारा हार गया और वहीं पे जाकर बैठ जाता है, एक तरह से कहते हैं लेट जाता है। लेकिन जिस एनर्जी सोर्स के लिए माइल्स मरते जा रहा था, लेकिन सिंपल बात है कि वो एनर्जी सोर्स दोनों के कंबाइन फॉर्म से ही जनरेट होती है और जैसे ही मैक्स और स्टील कंबाइन होते हैं तो ऑब्वियसली वो सूट ब्यूटीफुल सा बाहर आता है। उसके बाद माइल्स और मैक्स में बहुत ही कूल टाइप की फ़ाइट होने लगती है, लेकिन माइल्स इसमें जीतता हुआ दिख रहा था, लेकिन ऑब्वियसली मैक्स बहुत ज़्यादा पावरफुल था, एक तरह से कह सकते हैं Max Steel बहुत ज़्यादा पावरफुल था और वो माइल्स को मारने में कामयाब हो जाता है और माइल्स मर जाता है। फिर हमें मैक्स की मॉम को दिखाया जाता है जो उसे स्टोरी बताती है कि जिस टाइप का एनर्जी लिक्विड फॉर्म में तुम्हारे अंदर है वो सही तुम्हारे डैड के अंदर ही था और उसे हमेशा से डर रहता था कि जैसे कि तुम्हारे डैड है वैसे ही तुम ना बन जाओ, और जैसा वो सोचती थी वैसा ही हुआ, इसीलिए वो इस जगह से चले गए थे क्योंकि उसके डैड चाहते थे कि उसके फैमिली इस एक्सपेरिमेंट का हिस्सा नहीं बने और ऑब्वियसली इस चीज़ से वो पृथ्वी को दूर रखना चाहते थे। सिंपल बात है कि जो एक्सपेरिमेंट वो कर रहे थे वो पूरी दुनिया के लिए खतरा थी। उसके बाद सीन शिफ्ट होता है, फिर मैक्स जाकर सोफिया से मिलता है। जैसा कि मैंने बताया था कि मैक्स बहुत अच्छा ड्राइंग बनाता था, तो सोफिया को एक बहुत अच्छी सी उसकी ड्राइंग बना कर देता है जिससे सोफिया बहुत खुश हो जाती है एंड उसके बाद मूवी यहीं पर एंड हो जाती है। तो my friends और my viewers, अगर तुम्हें ये वीडियो बहुत पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं एक अलग टाइप की अच्छी सी एक्सप्लेनेशन वाली वीडियो के साथ। सो तब तक के लिए बाय।